सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगी ब्रदर थॉमस जी का, जो हमें आज इतने अच्छे से मार्क दर्शन दिये हैं, प्रभु येश्य मसी के करीब ले गए हैं हमें, मेरा ग्रूप नंबर है 6 और हम लोग साथ लोग थें वहाँ, जो दो एक्टिविटीज हुए आ उसमें इतना अच्छा एक नया अनुभाव हमें मिला, जैसे कि मुझे अब तक ऐसा लगता था, कि जिसके उपर कुछ स्पेशल वर्दान रहते हैं, वही जान सकते हैं कि इन्हें क्या प्रॉब्लम हैं, उन्हें क्या तकलीफ हैं, और उनके लिए वो प्रेयर करते हैं, और यानि बहुत ही अच्छा एक्सपिरियंस था हमारे लिए, वो हम नहीं किया, जैसे जैसे ब्रदर जी ने हमें इंस्ट्रक्शन दिया, हम वैसे ही फॉलो करते गए, और हमारे ग्रूप में कुजूर अंकल है, जो उनके लिए हम प्रातना कर रहे थें, हम सब हाथ रखके, औ और हम सब ने अनुभव किया था, बहुत अच्छे से प्रातना किये, जैसे प्रातना खतम हो गया, और तुरंद मैंने बोली कि अंकल आपके पीट में, आपके कमर में बहुत दर्द है, तो सब ने बोले कि आपके कमर में दर्द है, हमें ऐसा लगा, क्योंकि हमें दर्द हो कि अगर पुरे विश्वास के साथ अगर हम प्रातना करेंगे तो हमें प्रभु एश्यु मसी कुछ ना कुछ सिगनल देंगे और वो बताएंगे कि इन्हें तकलीफ है और इनके लिए प्रातना करिए जो पहला एक्टिविटी हुआ उसमें हमें बहुत को सीखने किलेम लिया और जैसे ही सेकंड अक्टिविटी की बारी आई तो तुरन मेरे गूप के एक-एक जन रेड़ी हो गए प्रातना के लिए याने उनका विश्वास बढ़ गया पहले अक्टिविटी में उनका विश्वास याने बढ़ रहा था और दूसरे अक्टिविटी तक इतने वो confidence हो या हम लोग हमारे family के लिए प्रेयर करेंगे, उनसे मागेंगे कि हमारे family के लिए प्रेयर करो, तो वो करेंगे, तो हमारे family members भी ठीक हो जाएंगे. तो सभी ने अपने family member के लिए भी प्रातना करने के लिए कहा, तो हम सब ने मिलके हैं, उनके family member के लिए भी प्रातना किये, और मेरे group में दो नए लोग है, husband, wife, वो पहली बार आये है divine वचन आश्रम, और उन्होंने कहा है कि हम हर बार आएंगे, उनका first experience था यह आज का, उन् मैं ब्रदरची को फिर से धन्यवाद देना चाहूंगी कि आज के दिन के लिए और इतने अच्छे से हमें mark दर्शन किये, प्रभु येश्यु मसी के करीब ले गए, उनसे बातचित करने हमें सिखाए है उसके लिए, बस इतना कहके मैं समाप्त करती हूँ, thank you.